ओम शान्ती यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है इस चैनल को सब्सक्राइब करें ओम शान्ती ओम शान्ती गुड मौर्निग पांच मार्च दो हजार बाईस मिठे मिठे बाबा के मिठे मिठे प्यारे प्यारे माहवा के हम मिठे मिठे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए आज बाबा बोले मिठे बच्चे जी बाबा बाप से तुम्हें सूमत मिली है तुमारी बुद्धी का ताला खुला है इसलिए तुम्हारा करतव्य है सब को अपनी बुद्धी का सयोग देना मीठे बच्चे बाप से तुम्हें सूमत मिली है तुमारी बुद्धी का ताला खुला है इसलिए तुम्हारा कर्तव्य है सब को अपनी बुद्धी का सयोग देना आज बाबा ने प्रश्न में पूछा संगम युग पर तुम बच्चों के अंदर कौन सी आश उत्पन होती है जो बाप ही पूरी करती है संगम युग पर तुम बच्चों के अंदर कौन सी आश उत्पन होती है जो बाप ही पूरी करती है उत्तर में बाबा ने कहा संगम पर तुम बच्चों में स्वर्ग जाने की आश उत्पन होती है पहले कभी सोचा भी नहीं था कि हम कोई स्वर्ग में जाएंगे अभी ये नई आश उत्पन हुई है ये आश एक बाप ही पूरी करता ये आश पूरी होने के बाद फिर कोई आश नहीं रहेगी गायन भी है एप्राप्त नहीं कोई वस्तू देवताओं के खजाने में गीत चला आखिर वे दिन आया आज ओम शान्ती सभी भगतों के लिए जरूर कोई दिन आना है सब भगवान को ही याद करते हैं बाकी सभी हैं सीताएं भगतियां सभी दुखी हैं याद करते करते आखिर वे दिन आता है जबकि बाप आकर हाथ पकड़ते हैं उनको खिवईया बागवान पतित पावन भी का जाता है अब बच्चे जानते हैं हमने एक का हाथ पकड़ा है नास्तिक से आस्तिक बने हैं बाप ने बच्चों को अपना प्रीचे दे अपना बनाया है वर्सा देने के लिए बाप से ही वर्सा मिलता है ना अब यह है बेहद का बाप परम पिता इसलिए सब बच्चे जो भगत हैं वे सब उनको याद करते हैं प्रन्तु यह बात भगत नहीं समझते कितना धूम धाम से बाजे गाजे बजाते तीरत पर जाते हैं कुम्ब के मेले लगते हैं वेद शाष्ट आधी पढ़ते हैं यह सब है भगती मार की समगरी इसलिए भगवान को याद करते हैं कि वे आकर इस दुरगती से छुड़ाएं पुकारते रहते हैं प्रन्तु बाप का किसको पता नहीं जिसको बाप का पता नहो वे जैसे बच्चा ही नहीं बाप को ना जानने कारण नाश्तिक बनने कारण दुख ही दुख है बाप का बच्चा बनने से सदा सुख ही सुख है बाप है स्वर्ग का रचैता वहाँ सभी तो नहीं चलेंगे लिम्टेड नंबर ही आएंगे बाप से वर्सा लेने बाकी सब धरवाले मुक्ती का वर्सा लेने आते हैं लेना सब को बाप से ही है बाबा कहते अभी मैं तुमको सेज ते सेज बात समझाता हूँ बस मुझ अपने बाप को याद करो और यह बाप ही समझाते हैं कि पाँच हजार वर्ष पहले भी तुम मिले थे हर पाँच हजार वर्ष के बाद मिलते रहेंगे अपने लिए तो जैसे पुरानी बात है कल्प कल्प तुम राज्य गवाते हो और फिर पाते हो चौराशी जनम तुम ही लेते हो यह है बहुत जनमों के अंत का जनम तुम समझते हो हम पहले शीर शागर में थे शीर शागर में फसे हैं शीर शागर वा विशे शागर कोई है नहीं प्रंतु पावन थे फिर माया रावन ने पतित बनाया अब फिर बाप पावन बनाने आये हैं गीत में भी कहते हैं आखिर वे दिन आया आज भक्ती मार्ग में तुमको कोई यह आश नहीं थी कि हम स्वर के मालिक बने यह बात तो बुद्धी में थी ही नहीं यह बाबा ही बहुत गीता पड़ते थे सुनते थे प्रन्तो यह आश नहीं थी कि हम राज योग सीख नर से नरायन बनेंगे तो अनायास ही बाप ने आकर प्रवेश किया बाबा कहते हैं मैं अब तुमारी स्वर्ग की आश पूरन करने आया हूँ अब स्वर्ग में चलने की आश बुद्धी में धारन करो स्वर्ग का रचेता है बाप वे बहुत सैज रिती बैठ समझाते हैं हाँ काम महाशत्रू है यह तो सन्यासी भी कहते हैं इसलिए घर बार छोड़ देते हैं वे तो हुई एक दो की बात उनका नुर्विती मारकापाड ड्रामा में है है तो वे भी भगत गाड़ फादर कहते हैं लेकिन वे कौन है यह नहीं जानते फिर कहते हैं भजराधे गोबिंद किसको भजे कृष्ण का नाम फिर गोबिंद रख दिया है जो सुना है वे लिख दिया है भला गोबिंद किसको कहें गोवों को चराने वाला मुरली सुनाने वाला तो एक बाप ही है है भी हुमन गोवों की बात आगे तुम भी कुछ नहीं समझते थे अभी बाप ने आकर सुमत दी है माया रावन कूमत देते हैं बाप सुमत देते हैं सुमत है शिव बाबा की कूमत है रावन की सुमत माना शिरी मत कूमत माना जूठी मत अभी तुम कंट्रास्ट को जानते हो बाबा क्यते अभी तुम कंट्रास्ट को जानते हो हम जूठी मत पर थे स्वर्ग की आश तो थी नहीं अभी बाप ने नई आश परगट की है वहाँ कोई एप्राप्त वस्तु नहीं जिसके लिए माथा मारना पड़े अब तुम सबकी नई आश है भल पुर्शार्थ नमबर वार करते हो बाप तो नमबर वन मत देते हैं न कहते हैं ये तो ऐसा है जो ब्रह्मा भी उत्र आए तो भी उनकी मत नहीं लेंगे ये पिछारी की मैमा है तुमारी मैमा पिछारी में गाई जाएगी जब तुम संपूर्ण बन जाएंगे तब वावा निकलेगी अभी तो चड़ते गिरते रहते हैं अभी अभी खुशी में नाशते अभी अभी मुर्दा बन जा पड़ते माया भिन भिन परकार से ठोकर मार देती है कहा ना कहा सूत मुझा देती है जो शिरिमत को छोड रावन की मत पर चल पड़ते हैं फिर चिलाते रहते हैं बाबा कहते हैं कदम कदम पर सावधानी लेते रहो शिरिमत पर चलने से ही तुमारा कल्यान है तुमारे अंदर बाप ने ही आश परगट की है कि शिरिमत पर चलने से यह लक्ष्मी नरेंड जैसा बनेंगे जैसे यह ब्रह्मा बनते हैं ऐसे तत्वम यह बात भूलो मत परन्तु माया ऐसी है जो शिरिमत लेने का चांसी नहीं देती कहां कहां उल्टा काम करा देती है करके फिर पीछे आकर कहेंगे बाबा हम यह काम कर बैठे टाइम नहीं मिला जो राय लेवे अब क्या करें माया ने तुमको थपड़ मारा इसमें बाब क्या करेंगे हर बात में कदम कदम पर बड़ी सावधानी चाहिए सन्यासी कभी नहीं कहेंगे इस्त्री प्रुष एकठे रह पवित्र रह सकते हैं इसमें युक्ति बहुत है ब्रह्मा कुमार कुमारी कहलाना कितनी बड़ी युक्ति है तुम बच्चे ब्रामन ब्रामनियां बनते हो तो कहां कुल को कलंक नहीं लगाना बहन भाई का नाता कभी उल्टा नहीं होता ला नहीं जो बहन भाई आपस में शादी करें यहां तो सब भाई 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 हो जाते हैं इस पर वो लोग हसते हैं कि यह फिर कहां का रिवाज है यह तो है ही नहीं बात ऐसी राय कभी कोई देना सके कोई पूछे तुम बीके हो तो भाई भेन हो गए तो बुद्धी में बिठाना है क्योंकि सबकी बुद्धी का ताला बंध है पत्थर बुद्धी हैं तो तुमको उनकी बुद्धी का ताला खोलना चाहिए धेर के धेर सेंटर्स हैं उनमें सभी अपने को ब्रह्मा कुमार कुमारियां कहलाते हैं तो भाई भेन ठहरेना वे क्रिमिनल असाल्ट कर ना सकें इंपॉसिबल है यह तो नई रचना है ईश्वर की वे कहते हैं गीता में तो कभी सुना नहीं है बाप कहते हैं यह तो मैं तुमको सिखलाता हूँ फिर तो ना शिबाबा होगा ना बीके होंगे यह ग्यान प्राया लोप हो जाएगा फिर कहां सुन सकेंगे अभी मैं तुमको राजयोग सिखला रहा हूँ जब राजधानी की स्थापना पूरी हो जाएगी तो फिर यह खलाश हो जाएगा पान्वों ने राइधानी स्थापन की यह भी शास्त्रों में नहीं है देवताएं तो थे पावन दुनिया के मालिक देते हैं पते तो दुनिया के इनों की फिर आपस में लड़ाई कैसे लग सकती स्वर्ग से नर्क में लड़ाई करेंगे क्या अच्छा भला असुरों और देवताओं की लड़ाई कैसे लगी जरूर संगम होना चाहिए वह अपना लक्षकर ले आकर लड़ाई करें हिसा भी नहीं बैठता जहां असुर हैं वहां देवता कोई है नहीं जहां देवता हैं वहां असुर नहीं तो फिर लड़ाई कैसे लग सकती पांडवों की लड़ाई भी लगना सके, जो शीरिमत पर चलते हैं, वे कभी किसको लड़ेंगे कैसे, लड़ाने वाले हैं मनुष्य, बाप लड़ने वा जुवा खेलने के छुटी नहीं दे सकते, पांडव कोई मूरक थोड़े ही थे, जो जुवा खेलेंगे वा आपस में लड़ेंगे, बाप ने समझाया है, यह बाबा का रुद्र ग्यान यग है, अबलाओं पर अत्याचार बहुत होते हैं, विश्क के लिए कितना तंग करते हैं, बोलो भगवान कहते हैं कामा शत्रु है, इस पर विजे पाने से तुम स्वर्ग में आ जाएंगे, ऐसे ऐसे सम के पूजते हैं, मदद भी मिलती है, मनुश्य तो सुन का डर जाते हैं कि इस्त्री पुरुष इकठे रहते पवित्र रहें, यह हो नहीं सकता, कहते हैं जरूर कुछ जादू है, ऐसे ससंग में कभी नहीं जाना, शुरू में बचियां भागी तो वे नाम हो गया, भठी तो बनी तो जरूर भागे होंगे ना, बंदेलियों को बहुत राय मिलती है, इसमें बादूरी की बादूरी भी चाहिए, गरीब तो समझेंगे कोई हरजा नहीं, इसके कारण हम स्वर्क की रजाई क्यों गवाएं, यह घर से निकाल देंगे, अच्छा, हम जाकर बरतन माझें जाडू लगाएंगी, बड़े घर वाले तो ऐसे छोड़ना सकें, शुरू में तो बच्चियों का पाट था, गरीबों के लिए बहुत सहज हैं, बाबा कहते हैं, बाबा के पास आएंगे, तो पहले जाडू आधी लगाना सब करना पड़ेगा, माया के तुफान भी जोर स आएंगे, बच्चे याद करेंगे, इसलिए खबरदारी चाहिए, पहले नश्टो मुआ बनो, तब है बात, शिब बाबा को मत देनी पड़ती है, ग्यान मिला है, कपड़ा कैसा भी पहनो, हर्जा नहीं है, बाप तुम्हें नैनों पर बिठा कर स्वर्ग में ले चलती है, साजन पिछाडी सजनी जाती है, तो मटकी में जोती जगाते हैं, बाप आते हैं, सब को गुल-गुल बना कर ले जाने, प्योर भी सभी बनेंगे, पापों का बोजा सिर पर है, तो हिसाब किताब अंत में चुक्तू कर जाना है, इसके लिए तुम याद में रहने की इतनी म हैनत करते हो, जो नहीं करते, वे ऐसे ही थोड़ी ही मुक्ती में जाएंगे, क्यामत के समय खुब सजा खाकर फिर मुक्ती धाम में चले जाएंगे, आत्मा का तो स्वधर्म है, साइलेंस, हम एशरीरी हो बैठते हैं, इन करमिंद्यों से काम नहीं लेते हैं, चुप हो जाते हैं, प्रंतु कब तक आखिरीन करम तो करना है ना, साधू संत आधी कोई को भी यह पता नहीं है, कि आत्मा का स्वधर्म है साइलेंस, सन्यासी लोग शांती को ढूनने जाते हैं, बाबा कहते हैं, शांती तो तुमारे गले का हार है, फिर हम जंगल में क्यों जाएं, हम कर्म योगी हैं, बाबा कहते हैं, मुझे याद करो, तो विकरम विनाश होंगे, फिर स्वर्ग को याद करो, 63 जनम भक्ती की घमसान ने हैरान कर दिया, अभी तुमको सब हंगामों से छुडा दिया है, बाबा के डिरेक्शन मिलते हैं, कि अब ऐ शरीरी बनो, क्योंकि त फिर तुमको स्वर्ग में भेज दूँगा, इस में हंगामे की कोई बात नहीं है, भक्ती मार्ग में तुमने धक्के खाए, सो तो फिर भी खाने पड़ेंगे, सब को पुनर जनम लेते लेते, तमो परधान बनना ही है, अच्छा, मीठे मीठे, सिखी लदे बच्चों प्र नमस्ते, गुड मॉर्निंग शिव बाबा, गुड मॉर्निंग मीठे बाबा, प्यारे बाबा, मेरे बाबा, शिव बाबा, धारना के लिए मुख्य सारे नमबर एक, कदम कदम पर बड़ी सावधानी से चलना है, शिरिमत पर मूझना नहीं है, कभी कुल को कलंक नहीं लगा नमबर दो बाप के पास जाने के लिए पुराने सब हिसाब किताब चुक्तू करने हैं ऐ शरीरी बनने का पूरा अभ्यास करना है आज बाबा ने वर्दान दिया बाबा का हाथ अपने सिर पर अनभव करते हैं और वर्दान को अपने अंदर समा लेते हैं बाबा कहते बाप की समीपता के अनभव द्वारा स्वपन में भी विजई बनने वाले समान साथी भव बाप की समीपता के अनभव द्वारा स्वपन में भी विजई बनने वाले समान साथी भव विस्तार है भगती मार्ग में समीप रहने के लिए सत संग का महत बताते हैं संग अर्थार समीप वही रह सकता है जो समान है जो संकल्प में भी सदा साथ रहते हैं वह इतने विजई होते हैं जो संकल्प में तो क्या लेकिन स्वपन मात्र भी माया वार नहीं कर सकती सदा माया जीत अर्थार सदा बाप के समीप संग में रहने वाले कोई की ताकत नहीं जो बाप के संग से अलग कर सकें स्लोगन है सदा निर्विगन रहना और सर्व को निर्विगन बनाना यही यतार्थ सेवा है सदा निर्विगन रहना और सर्व को निर्विगन बनाना यही यतार्थ सेवा है अनमोल ग्यान रतन दादियों की पुरानी डाइरी से अपने निश्चे में स्थित हो अपनी कल्प पहले वाली नूंद को बनाना है ऐसे नहीं कि नूंद अनुसार निश्चे करना है कई समझते हैं कि ये ग्यान तो मेरे भागे में ही नहीं है ऐसा नूंदा हुआ है लेकिन नहीं ये निश्चे अवश्य रखना है कि मेरे भागे में नूंद है पुर्शार्थ करके अपनी प्रालब्द बनानी है क्योंकि विराट फिल मनुसार बनी हुई तो है लेकिन पुर्शार्थ से इस बनी को बनाना है बनी सिद्ध ही तब होगी जब बनी को मालिक बन बनावे बनी हुई को आगे से ही समझ खड़ा नहीं हो जाना चाहिए लेकिन पुर्शार्थ से जो प्रालब्द सिद्ध होती है उनको ही प्रालब्द समझना चाहिए यही ग्यान है बाकी नून्द समझ पुर्शार्थ हीन हो जाना यह अग्यान है अच्छा, ओम शान्ती, मीठे बच्चे, बाप से तुम्हें सूमत मिली है, तुमारी बुद्धी का ताला खुला है, इसलिए तुमारा करतव्य है, सब को अपनी बुद्धी का सयोग देना, ओम शान्ती, ओम शान्ती, ओम शान्ती